कला के प्रमुख तत्व। जिन तत्वों के समावेश से कला की उत्पत्ति की जाती है एवं उनमें सौंदर्य भरा जाता है, उन तत्वों को कला के तत्वों के नाम से जाना जाता है। कला के छह मूल तत्व हैं: रेखा, रूप, रंग, तान, पोत, अंतराल। रेखा। प्राचीन काल से ही रेखा का चित्रकला में महत्वपूर्ण स्थान रहा है। भारतीय चित्रकला रेखा प्रधान है। कला सृजन में रेखा दृश्य अभिव्यक्ति का सर्वाधिक सरल एवं महत्वपूर्ण माध्यम रहा है। रेखा को हम चित्रकार के भावों की अभिव्यक्ति का प्राचीनतम आधार भी मान सकते हैं। प्रत्येक रेखा के कुछ सामान्य प्रभाव होते हैं, जिसका संबंध हमारी मनोदिशाओं व संवेदनाओं से होता है और चित्र रचना में कलाकार इन रेखीय गुणों का लाभ उठाता है। रेखा की परिभाषा। दो बिंदुओं के बीच की दूरी रेखा कहलाती है। या बिंदुओं के समूह को या अबाध गति से बिंदुओं को अंकित करने से रेखा का जन्म होता है। रेखा कला के प्रवाह को व्यक्त करती है। रेखाओं के प्रकार। सीधी खड़ी अथवा लंबवत रेखा। सीधी खड़ी रेखाएं ऊंचाई की प्रतीक हैं, जैसे पेड़ सीधा खड़ा होता है, व्यक्ति खड़ा होता है आदि। ये रेखाएं हमारे मन में उच्चता, महत्वाकांक्षा, दृढ़ता, गौरव, अभिजात्य एवं स्थिरता की अनुभूति जगाती हैं। सीधी पड़ी या क्षैतिज रेखा। लंबवत रेखा आकार को आधार प्रदान करती है। मनुष्य विश्राम अथवा सुप्तावस्था में क्षैतिज स्थिति में होता है। ये रेखाएं मानसिक शांति, विश्राम, निष्क्रियता, संतुलन, स्थिरता, मौन आदि भावों की द्योतक हैं। तिरछी अथवा कर्णवत रेखा। ये रेखाएं अंतराल में तिरछी व आड़ी खींची जाती हैं, अतः कर्णवत कही जाती हैं। ये रेखाएं गति, तीव्रता, उत्तेजना, व्याकुलता एवं नाटकीयता आदि भावों का संचार करती हैं। कोणीय रेखा। जो रेखाएं शीघ्रता से दिशा परिवर्तन करती हैं, वे कोणीय रेखाएं कही जाती हैं। ये रेखाएं असुरक्षा, अस्पष्टता, व्याकुलता, संघर्ष, क्षणिकता व आघात के भावों को प्रस्तुत करती हैं।
एक पुंजीय रेखा। ये रेखाएं शोभा, प्रसार, स्वच्छंदता व अभिलाषा आदि भावों की द्योतक हैं। चक्राकार रेखा। वृत्ताकार एवं कुंडलित सर्पाकार रेखाएं चक्राकार रेखाओं के अंतर्गत आती हैं। ये रेखाएं गति, उत्तेजना, वृद्धि, शक्ति, निरंतरता व पूर्णता आदि भावों की द्योतक हैं। प्रवाही रेखा। लयात्मक व प्रवाहयुक्त रेखाएं जैसे नदी की प्रवाहयुक्त व लयात्मक रेखाएं इसके अंतर्गत आती हैं। ये रेखाएं गति, माधुर्य, लावण्य आदि भावों को दर्शाती हैं। रूप। चित्र का रूप क्षेत्र या स्थान होता है जिसका अपना वास्तविक वर्ण और आकार होता है। यह वस्तु की आकृति को रूप कहते हैं, जो अंतराल के किसी भी भाग को चारों ओर से घेरती है, जिसका आकार व वर्ण होता है। रूप का वर्गीकरण। प्लेटो के अनुसार रूप को दो भागों में बांटा गया है, सापेक्ष रूप, निरपेक्ष रूप। सापेक्ष रूप। प्रकृति सौंदर्य के आधार पर जो चित्रण किए जाते हैं उसे सापेक्ष रूप या यथार्थ चित्रण भी कहते हैं। निरपेक्ष रूप। किसी आकृति में ज्यामिति या स्वतः रेखांकित प्रक्रिया को निरपेक्ष रूप कहते हैं या किसी यांत्रिक औजार का प्रयोग करके आकृति को रूप प्रदान किया जाता है। आधुनिक चित्रकला में रूप के भेद: सक्रिय रूप, सहायक रूप, नियमित रूप, अनियमित रूप। सक्रिय रूप। किसी चित्र में जिसकी प्रमुख भूमिका होती है वह सक्रिय रूप कहलाता है। सहायक रूप। किसी चित्र में प्रमुख भूमिका निभाने वाले को जो अन्य रूप एकत्र होकर सक्रिय रूप को बल प्रदान करते हैं उन्हें सहायक रूप कहते हैं। नियमित रूप। नियमित रूप जिसके दोनों भाग समान हों, जैसे वृत्त, आयत, त्रिकोण, चतुर्भुज आदि। आयताकार। ऐसे रूपाकार जिनमें रेखाएं समकोणीय होती हैं, ये रूप स्थिरता, दृढ़ता, शांति, एकता आदि भावों को बताते हैं। त्रिभुजाकार। ये वे आकार हैं जिनका आधार शीर्ष की अपेक्षा चौड़ा होता है, जैसे पिरामिड का आकार। ये आकार स्थिरता, सुरक्षा व विकास का भाव प्रकट करते हैं। विलोम त्रिभुजाकार। ये आकार उल्टे त्रिभुज की आकृति के समान होते हैं, जो त्रिभुज के रूपाकार से विपरीत स्थिति में प्रदर्शित हो रहे होते हैं। ये रूपाकार अनिश्चय, अशांति व शीघ्र परिवर्तन आदि प्रभावों को उत्पन्न करते हैं। अनियमित रूप जिसका एक भाग दूसरे भाग के समान न हो, जैसे शंख, पत्ती आदि।
रंग। रंग चित्रकला का एक महत्वपूर्ण तत्व होता है। रंग वस्तुतः प्रकाश का वह गुण है जो नेत्रों व मस्तिष्क के द्वारा अनुभव किया जाता है। प्रकाश की किरणें जब किसी वस्तु के ऊपर पड़ती हैं तो वह वस्तु प्रकाश के कुछ भाग को आत्मसात कर परावर्तित, प्रतिबिंबित करती है और वह प्रतिबिंब हमें रंग के रूप में दिखाई देता है। प्रत्येक रंग के कुछ भौतिक गुण होते हैं जिन्हें निम्न प्रकार से समझा जा सकता है, जैसे रंगत, मान, प्रबलता, हल्की रंगत, गहरी रंगत। रंगत। रंगों का स्वभाव रंगत कहलाता है। रंगत रंग का वह गुण होता है जिसके द्वारा हम लाल, पीले व नीले के बीच का भेद समझ सकते हैं। मान। मान रंगत में हल्केपन व गहरेपन का सूचक है। इसे रंगों का गहरापन या हल्कापन भी कहते हैं। किसी भी रंग में काला रंग मिलाने से गहरा तथा श्वेत रंग मिलाने से हल्का प्रभाव प्राप्त होता है। प्रकाश से लेकर अंधकार तक सफ़ेद व काले रंग के अनेक मिश्रण हो सकते हैं। इनके मिश्रण से रंगों के मान को घटाया या बढ़ाया जा सकता है। यही श्वेत व काले रंग के विभिन्न मान कहलाते हैं। प्रबलता। रंगों की प्रबलता का अभिप्राय प्राय चटकदार रंगों से होता है। रंगों में चटकपन शुद्धता के कारण भी हो सकता है और किन्हीं रंगों के मिश्रण द्वारा भी, अर्थात जिन रंगों में चटकपन हो या जिन रंगों के मिश्रण से रंगों में तेजपन आ जाए, उन रंगों का यह गुण प्रबलता कहलाता है। हल्की रंगत। किसी भी रंग में श्वेत रंग मिलाने से उस रंग का हल्का रंग बनता है, उसे उक्त रंग के मान का बढ़ना कहते हैं या उक्त रंग की आभा कहते हैं। गहरी रंगत। किसी भी रंग में काला रंग मिलाने से गहरा रंग बनता है, इसे उक्त रंग छाया कहते हैं तथा यह उक्त रंग के मान का घटना कहलाता है। इससे वस्तुओं में धुंधलापन का प्रभाव उत्पन्न होता है। रंग भेद। प्राथमिक रंग यानी प्राइमरी कलर्स। प्राथमिक रंग तीन होते हैं, लाल, पीला और नीला। ये किन्हीं अन्य रंगों के मिश्रण से नहीं बनते, बल्कि इनके मिश्रण से अन्य रंग बनते हैं। द्वितीयक रंग यानी सेकेंडरी कलर्स। किन्हीं दो प्राथमिक रंगों को मिलाकर प्राय तीन द्वितीयक रंग बनते हैं। यह रंग होते हैं नारंगी, बैंगनी और हरा। इन्हें हम द्वितीय श्रेणी के रंग कहते हैं। पीला और लाल मिलाकर नारंगी रंग बनता है, लाल और नीला मिलाकर बैंगनी रंग, नीला और पीला मिलाकर हरा रंग बनता है।
तृतीयक समीपवर्ती या टेरिटरी कलर्स। द्वितीय श्रेणी के दो रंगों के मिश्रण से जो रंग तैयार होते हैं, उन्हें हम समीपवर्ती या तृतीयक रंग कहते हैं। नारंगी और बैंगनी मिलाकर तृतीयक रंग बनता है। बैंगनी और हरा मिलाकर तृतीयक रंग बनता है और हरा और नारंगी मिलाकर तृतीयक रंग बनता है। उष्ण तथा शीतल रंग, यानी वार्म और कूल कलर्स। प्रकाश के प्रभाव से जब हम रंगों को देखते हैं, तब उत्तेजना के विचार से कुछ रंगों में उष्णता का प्रभाव और कुछ रंगों में शीतलता का प्रभाव उत्पन्न होता है। चित्र में उष्ण रंगों से वस्तु निकट व शीतल रंगों से वस्तु के दूर होने का आभास होता है। जो रंग सूर्य के आसपास वाले रंगत के होते हैं, वे उष्ण स्वभाव के और जो रंग प्राकृतिक सुंदरता जैसे पेड़ पौधे, सागर, आकाश के संबद्ध होते हैं, वे शीतल स्वभाव वाले होते हैं। उष्ण रंग लाल, पीला, नारंगी या इनके संयोग से बने रंग उष्ण स्वभाव वाले होते हैं। शीतल रंग नीला, हरा या इनके संयोग से बने रंग शीत यानी ठंड स्वभाव वाले होते हैं। उदासीन रंग श्वेत, काला या इनके मिश्रण से बने रंग उदासीन रंग कहलाते हैं। तान यानी टोन। तान रंगत के हल्के व गहरेपन को कहते हैं। यह रंगत में सफ़ेद तथा काले के परिणाम का द्योतक है। किसी भी वर्ण में सफ़ेद या काले की मात्रा के अंतर से उसके अनेक तान प्राप्त कर सकते हैं। तान किसी भी चित्र में प्रयुक्त वर्ण आयोजन की जान है। किसी भी एक वर्ण की सतह पर प्रकाश के एक समान भाव के अभाव में भी उस वर्ण के विभिन्न तान प्रस्तुत हो जाते हैं। इसके विपरीत प्रकाश के एक समान प्रभाव के होते हुए वस्तु के एक तलीय न होने पर भी उसके वर्ण के विभिन्न तान प्रस्तुत हो जाते हैं। तान का वर्गीकरण। छाया, माध्यम, प्रकाश। वस्तुतः तान का यह क्रमिक विभाजन काले व सफ़ेद की मात्राओं के रंग में मिश्रण से प्राप्त किया जा सकता है, जो रंग को हल्का व गहरा बनाती हैं। कोई भी चित्र तान के अभाव में अधूरा रहेगा। यथार्थ अंकन के लिए तान एक आवश्यक तत्व है। पास की आकृति को गहरी तान व दूर की आकृति को हल्की तान में चित्रित कर परिप्रेक्ष्य के प्रभाव को उत्पन्न किया जाता है। द्विआयामी धरातल पर त्रिआयामी प्रभाव उत्पन्न किया जा सकता है एवं चित्र में संतुलन, विरोधाभास एवं लय आदि प्रभाव भी उत्पन्न किए जा सकते हैं।
पोत यानी टेक्सचर। किसी भी वस्तु के धरातल के गुण को ही पोत कहते हैं। कला तत्वों में पोत का विशेष महत्व होता है, अतः चित्रकार को इसके प्रयोग में विशेष कुशलता प्राप्त करना अनिवार्य है। चित्रतल पर यथार्थ अंकन की दृष्टि से पोत महत्वपूर्ण तत्व होता है। पोत की विविधता से अंतराल को गति प्रदान कर उसकी एक रस्ता को समाप्त किया जा सकता है। चित्रकार द्विआयामी धरातल जैसे कपड़ा, मिट्टी, छाल, ताड़पत्र, भित्ति आदि को अपनी अभिव्यक्ति का साधन बनाता है और इनके स्वाभाविक पोत यानी टेक्सचर को प्रयोग वह अपनी अभिव्यक्ति में करता है। धरातल की संपूर्ण अभिव्यक्ति को टेक्सचर के माध्यम से अभिव्यक्त करता है। चिकने, खुरदुरे, रुई, तेल, पत्थर, पानी आदि का अंकन टेक्सचर द्वारा ही रूप भेद को प्राप्त करता है। पोत तीन प्रकार के होते हैं, प्राकृतिक पोत, अनुकृत पोत, सृजित पोत। प्राकृतिक पोत, इसके अंतर्गत वे सभी धरातल आ जाते हैं जो प्राकृतिक तथा मानव निर्मित वस्तुओं में होते हैं। प्राकृतिक वस्तुओं जैसे पुष्प, पत्र तथा फल आदि को काटकर तथा सुखाकर भी अध्ययन कर सकते हैं। अनुकृत पोत, प्रकृति प्रदत्त पोत का अनुकरण करके निर्मित किए जाने वाले पोत अनुकृत पोत कहलाते हैं। पदार्थ चित्रण में प्रतिकृति अंकन हेतु चित्रकार इसका प्रयोग करता है। यदि भारतीय लघु चित्रों का अध्ययन करें तो स्पष्ट होगा कि पोत का प्रयोग अनुकृति के आधार पर होते हुए भी अलंकृत बन पड़ा है। अनुकृत पोत के प्रभाव से द्विआयामी तल पर त्रिआयामी प्रभाव भी उत्पन्न किए जा सकते हैं। सृजित पोत, यह उपरोक्त दोनों पोत से भिन्न है। इसके अंतर्गत कलाकार अनेक यंत्रों व विभिन्न साधनों के द्वारा अलग-अलग प्रकार से सृजन करता है। पानी और तेल रंग परस्पर मिलाने पर, मोटे रंग लगाने पर एवं अन्य पोत संसाधनों के प्रयोग द्वारा वह कल्पनाजन्य नई सतह तथा धरातल का निर्माण करता है। चित्र कर्म क्योंकि एक सृजन कार्य है, अतः कलाकार नए-नए पोत सृजन करता है, यानी नए-नए टेक्सचर का निर्माण करता है। के के हेब्बार, जगदीश स्वामीनाथन तथा राजस्थानी कलाकार परमानंद चोयल की कृतियों का अध्ययन करने से स्पष्ट होता है कि आधुनिक चित्रकार पोत विधि के प्रति कितने सचेत थे। अंतराल यानी स्पेस। अंतराल चित्र का वह तत्व है जिसके अभाव में संयोजन असंभव है। द्विआयामी चित्रभूमि ही चित्र का अंतराल होता है। व्यापक अर्थ में अंतराल चित्र का वह तत्व है जो प्रत्येक रूपाकार एवं तत्वों को अपने में समाहित करता है। अंतराल की परिभाषा, चित्रकार जिस चित्रभूमि पर अंकन कार्य करता है, वह स्पष्टतया द्विआयामी होती है, जिस पर वह रूप का निर्माण करता है, यही अंतराल कहलाता है। अंतराल का विभाजन। अंतराल दो प्रकार से होता है। समविभाजन, चित्रभूमि को रेखा अथवा रूपाकारों के माध्यम से इस प्रकार विभाजित करना कि चारों तरफ से समान रूप से विभाजित हो जाए अथवा रेखा, रूप और तल सभी का विभाजन समान रूप से होना चाहिए। असम विभाजन, इसमें चित्रकार तल का विभाजन अपनी इच्छा अनुसार करता है और इसे ही असम विभाजन कहते हैं और इसी के आधार पर चित्र को गतिशील, आकर्षक और तनावपूर्ण बनाया जा सकता है और आधुनिक काल में अधिकांश चित्रकार इसी विभाजन का सहारा लेते हैं।